हेलो गाईज आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूटूब के चैनल में और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन में data on रहता है आपके चालू रहता है बट आपके फोन में YouTube का जो application है वो नहीं चल पाता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको इसी की बारे में बताने वाला हूँ कि कैसे आपको इस problem को solve करनी है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो इसके लिए guys आपको सबसे पहले अपने phone में setting को open करना होगा setting को open करने के बाद यहाँ पे आपको उपर क्योंड slide करनी है और यहाँ पे आपको एक option आता है application का तो यहाँ पे आपको click करना है उसके बाद यहाँ पे आपको manage application में जाना है और यहाँ पे आपको जो है YouTube लिखके search कर लेनी है गाईस तो इस तरीके से आप YouTube लिखके search करिए और उसके बाद आपके सामने YouTube का जो application है वो आएगा तो आप उसको open कर लिजेगा open करने के बाद यहाँ पे आपको data usage को option आता है तो आपको यहाँ पे click करना है यहाँ पे click करने के बाद यहाँ पे आपको mobile data को option आता है तो आपको कुछ चीज तरीके से enable करना है enable करने के बाद आपको okay कर लेना है उसके बाद आपको क्या करना है गाईस यहाँ पे आपको YouTube का जो application है उसको अपने phone में यहाँ पे आपको latest version का download करना है तो आप play store में जाएए और यहाँ पे YouTube application को search करिए और यहाँ पे latest version को update कर लीजिए अगर आपके phone में update का option आता तो फटाफ़र से update कर लीजिए उसके बाद guys यहाँ पे आपको कोई भी problem नहीं आएगी तो इसी तरीके से guys आप सभी लोग इस problem को solve कर पाएंगे तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो like कर दीजे और चैनल को subscribe भी कर लीजिए